सभी किसान भाइयों को मेरा नमस्कार। ये वही गाय है जिसको thanela रोग हो गया है और इसका दूसरा दिन है इलाज का। दूसरे दिन के इलाज में आप देख सकते हैं कि कितना फ़र्क पड़ गया है। थन में काफ़ी सूजन थी, सूजन काफ़ी उतर गई है और हमने इसको आते ही संग बोला, क्योंकि हमने पशु मालिक को बोला था कि पिछले थन में आप दूध मत निकालिएगा, जब आप अस्पताल लेके आएंगे तभी यहीं पर खाली करेंगे, क्योंकि कल डाला था हमने मस्टी वॉक ट्यूब, क्योंकि मस्टी वॉक ट्यूब के अंदर होता है सेफ, सेफ्टी फॉर सोडियम। आप देख सकते हैं कि पिछले दोनों थन में प्रॉब्लम थी, दोनों थन में काफ़ी सूजन थी mastitis की वजह से और दूध की क्वालिटी काफ़ी ख़राब हो गई थी। तो आज हमको दूसरे दिन में सबसे अच्छी चीज़ ये लगी, क्योंकि ट्रीटमेंट में सुधार ये हुआ कि जिस थन में दूध में क्वालिटी ख़राब थी, आप देख रहे हैं कि इस लोटे के अंदर दूध निकाला जा रहा है और दूध एकदम स्मूथली निकल निकल रहा है, सरल तरीके से निकल रहा है और दूध की क्वालिटी काफ़ी बेहतर हो गई है पहले से, क्योंकि यहाँ पर ऐसा लग रहा था कि शायद ये दोनों थन पूरी तरह से ख़राब हो जाएंगे, क्योंकि ये इलाज का दूसरा दिन है। तो दूसरे दिन में हमको काफ़ी लगभग लगभग मान के चले कि सिक्सटी परसेंट, साठ परसेंट सुधार मिला है और साठ परसेंट सुधार से हमें बहुत ही आगे उम्मीद और आशा बनी है कि अगले तीन से चार दिन में ये गाय पूरी तरह से ठीक हो जाएगी और अच्छे से दूध देने लग जाएगी, क्योंकि जो थन में इफ़ेक्टेड है वहाँ पर काफ़ी प्रॉब्लम है। और इस थन में देख दे, देख सकते हैं कि ये लोटा भर के आराम से दूध निकाल ले, क्योंकि ये गाय के पवसने का समय नहीं है, इसलिए वहाँ पर ऐसा नहीं है कि वहाँ पर डेढ़ दो लीटर एक ही थन में दूध दे देगी, पर जितना भी उसके क्वार्टर में दूध था, एक पौने लोटे जितना, वो निकल गया है। आप देख सकते हैं कि जो दूसरा वाला जो ये निप्पल है, जहाँ पर ज़्यादा फाइब्रोसिस की कंडीशन बनी हुई है इस क्वार्टर के अंदर, वहाँ पर जो है ये छेद बंद है। बार बार मुझे टीट केनाल की मदद से ये छेद को खोलना पड़ रहा है। और क्यों खोलना पड़ रहा है, क्योंकि पशु मालिक ने यहाँ पर क्या करा था कि छोटे लकड़ी के टुकड़े से घर पर ही छेद को खोलने की कोशिश करी थी, इसकी वजह से इसके मुंह पर हो गया घाव, और मुंह पर घाव होने की वजह से बार बार छेद हो जा हो जाता है और ये अंदर थन के अंदर यानी निप्पल के अंदर जो है फाइब्रोसिस की कंडीशन बन गई है। तो वहाँ पर बार बार पस जो है दूध रुक रहा है और ना तो दूध निकल रहा है ना पस जो है भरा हुआ वो निकल रहा है, तो बड़ी दिक्कत हो रही है। देखिए कि यहाँ पर मैं बड़ी मुश्किल से टीट केनाल में भी प्रॉब्लम आ रही है। तो जब टीट केनाल को मैंने अच्छे से घुमा के वहाँ पर जो ख़राब सेल्स या उत्तक थे वो निकाले, इसके बाद देख सकते हैं कितना ज़्यादा पस निकल रहा है। ये दूध नहीं है, आप देखिएगा कि काफ़ी गाढ़ा पस है, पर कल जब हमने इलाज करा था इसके एक दिन पहले से कब उससे ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि उस वक्त ये काफ़ी गाढ़ा पस था और आज ये पस पतला होके काफ़ी हद तक आ, हमने काफ़ी पस निकाला इसके अंदर से और पतला हो चुका है। और उम्मीद है कि अगले एक दो दिन में ये पस भी निकलना बंद हो जाएगा और यहाँ से जो है बिल्कुल पूरी तरह से ये जो गाय है ठीक होने की स्थिति में आ जाएगी। आप देख रहे हैं कि ये यहाँ पर पस है, पूरी तरह से बदबूदार पस और काफ़ी तेज़ बदबू है क्योंकि ये सड़ चुका है अंदर दूध और दूध के साथ साथ इन्फ्लामेशन। इन्फ्लामेशन का मतलब होता है सूजन। थन के अंदर काफ़ी सूजन है। सूजन को दर्द करने के, कम करने के लिए कल भी हमने इंजेक्शन लगाया था मैग्लूडाइन। पस को निकलने के बाद आप, आप स्थिति देखिए कि यहाँ पर जो है निप्पल जो है नर्म हो गया है। आराम से थन निप्पल खाली होने के बाद गाय को रिलीफ महसूस होगा। और ये, ये देखिए कि मैं इसको बार-बार पूरी तरह से खाली कर रहा हूँ। खाली करने का उद्देश्य क्या है कि जितना ज़्यादा पस निकलेगा, पस में क्या है, टोटल मृत कोशिकाएं हैं और टोटल बैक्टीरिया है, और बैक्टीरिया वही है जिसकी वजह से thanela रोग बिल्कुल होता है। और यही पस यदि किसी दूसरे दुधारू पशु के निप्पल पर यदि गलती से भी टच हो जाए तो उसको भी ये thanela रोग बिल्कुल हो जाएगा। इसलिए हम इसको बिल्कुल अच्छे से सावधानी से इलाज कर रहे हैं और ये देख रहे हैं। तो पशु मालिक ने हमने उनको बोला था कि आप एक बार वो ट्यूब लेके आइएगा, पर वो दूसरे दिन ट्यूब लाना भूल गए। तो हमने कहा कि चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। मेरे पास बैग में पड़ा था सेफ्ट्रिक्सोन इंजेक्शन, क्योंकि जिस निप्पल के अंदर पस आ रहा है उस पस के अंदर, उस क्वार्टर के अंदर हमको इंजेक्शन डालना पड़ेगा। और यदि हम इंजेक्शन नहीं डालेंगे और हम केवल इसी भरोसे रहेंगे कि चलो हमने पहले एमसेप्ट इंजेक्शन लगाया है उसी से ये पस क्योर होगा, पर उससे इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा। सेप्ट्रिक्सोन इंजेक्शन मेरे पास ये पड़ा था करीब करीब डेढ़ ग्राम के आसपास। इस सेप्ट्रिक्सोन इंजेक्शन को हमने घोल लिया अच्छे से, और घोलने के बाद जो है डिज़ोल्व करने के बाद मैंने इसके अंदर डिसीज़न लिया कि इसके अंदर डेक्सामिथाजोन यानी कि लगभग लगभग पाँच एम एल के आसपास डेक्सामिथाजोन इंजेक्शन मिलाया जाएगा। डेक्साजोन डेक्सामिथाजोन इंजेक्शन क्यों मिलाना है? मिलाना इसलिए है कि डेक्सामिथाजोन जो है इंजेक्शन हम इसको गर्दन पे नहीं लगा रहे हैं, इस सेप्ट्रिक्सोन इंजेक्शन के अंदर मिक्स करेंगे। आप देख रहे हैं कि मैं सेप्ट्रिक्सोन डेक्सामेथाजोन इंजेक्शन ढूंढ रहा हूं बैग में से, और ये हमारे है बाल्टी में जो पानी धो रहे हैं वो हमारे चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी है अस्पताल के, और वो साफ़ सफाई सारी व्यवस्थाओं को बहुत अच्छे से देखते हैं। इनका नाम है हनीफ खान और बहुत अच्छे वर्कर है ये भी। ये है डेक्सामेथाजोन जिसे कि मैंने निकाला यहाँ पर सिरिंज के अंदर लगभग पाँच एम एल के आसपास। और पाँच एम एल निकालने के बाद आप देख रहे हैं कि ये सेप्ट्रिक्सोन इंजेक्शन जिसको मैंने टेन एम एल में डिज़ोल्व किया, एक ही सिरिंज के अंदर मैंने दोनों चीज़ें ले ली। अब इसको जो है निप्पल के अंदर डालना है। तो निप्पल के अंदर डालने के लिए मेरे पास एक टीट केनाल है जिसमें आगे धार नहीं होती है और उसका जो मुंह होता है वो गोल होता है। उससे क्या होता है कि निप्पल में किसी बड़े बिना परेशानी के आराम से चली जाती है। इस छोटी सिरिंज के अंदर आप देख रहे हैं, इसमें करीब करीब मैंने एक एक एम एल ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन इंजेक्शन लिया था। क्यों लिया था? एज यूज़ एंटीसेप्टिक का उपयोग करने के लिए कि एंटीसेप्टिक का उपयोग हो जाए, कहीं से कोई इन्फेक्शन ना लगे थन में। आप देख रहे हैं ये मैंने टीट केनाल डाला, यहाँ पर इसको प्रेस करने की कोशिश की, बट क्या हुआ है कि ये जो टीट कैनुला है वो आगे से चोक है। चोक होने की वजह से फिर से मैंने इसको बाहर निकाला। फिर से मैं अपने बैग के पास गया और बैग के पास जाने के बाद फिर मैंने ये दूसरा जो टीट कैनाल था उसको लिया, उसको इंसर्ट किया अंदर। इंसर्ट करने के बाद आप देख सकते हैं कि इसको यहाँ से मैंने थन के अंदर पूरा सेप्टिक जोन सल्बेक्टम प्लस डेक्सा वाला जो सॉल्यूशन था वो निप्पल के अंदर चढ़ा दिया। उद्देश्य है इस क्यों डाला, डेक्सामेथाजोन जो है पस को काफ़ी हद तक कम कर देगा। जब हम इसका अगला वीडियो में डालूंगा तो मैं आपको बताऊंगा कि इसका पस काफ़ी कम हो गया है। अब ये इंजेक्शन जो है मैग्लूडाइन इंजेक्शन है और मैग्लूडाइन इंजेक्शन इनसे पशु मालिक से मैंने पहले ही मंगवा लिया था, क्योंकि थन में अभी भी थोड़ी सूजन बनी हुई है, फाइब्रोसिस की कंडीशन है, तो मैग्लूडाइन इंजेक्शन हम इसको गाय को लगाएंगे। पहले दिन के ट्रीटमेंट में भी लगाया था, दूसरे दिन के ट्रीटमेंट में भी हम मैग्लूडाइन को लगाएंगे। पर ध्यान रखिएगा कि जहाँ पर आपने पहले दिन लगाया था उसके दूसरे दिन उसके अपोजिट साइड पर लगाइए। एक ही ड्रग को एक ही साइड पर लगातार नहीं लगाना चाहिए, नहीं तो क्या होता है कि गिठान होने के चांसेस रहते हैं। ये जो इंजेक्शन है ये है बहुत शानदार इंजेक्शन है, vitamin A D E three यानी सेलेनियम है इस इंजेक्शन के अंदर, और मुझे चाहिए था सेलेनियम। जितने भी पुराने पशु चिकित्सा के जो साथी है, जो अच्छे केस को ट्रीटमेंट करते हैं सभी डॉक्टर्स, वो अच्छे से जानते हैं कि mastitis यानी कि thanela रोग में vitamin A D E three के साथ सेलेनियम का कितना बड़ा फैक्टर फैक्टर होता है कि यदि आप इस इंजेक्शन को लगाते हैं तो mastitis बहुत जल्दी क्योर हो जाती है, बहुत जल्दी ठीक होती है। तो हमने पशु मालिक से ये इंजेक्शन मंगवाया, मैंने हमने उनसे बोला कि आप ये इंजेक्शन भी लेके आइएगा। तो ये है vitamin A D E three यानी कि सेलेनियम, और इस इंजेक्शन को हमको पाँच एम एल जो है लगाना है। पाँच एम एल लगाने से पहले हमेशा ध्यान रखिएगा कि कम से कम एक एम एल जितना, जैसे कि आप देख रहे हैं इस वीडियो में कि एक एम एल इंजेक्शन जैसे मैंने लगाया, लगाने के बाद ये इसको निकाल लिया। अब क्यों निकाला? क्योंकि कई पशुओं में देखा गया है कि विटामिन ई और सेलेनियम की वजह से क्या होता है कि उसको शौक लगता है, झटका लगता है, कई बार जो बेहोशी में चला जाता है, तो इसलिए हमने इसको फिर बाद में दो मिनट बाद पूरा लगा दिया। ये इसको गोलियां लिखी बैकअप के लिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को ज़रूर।